Good morning everyone, welcome back to the channel. तो आप लोग काफ़ी दिन से पूछ रहे हैं ये मेरा जो न्यू mortar and pestle है इसके बारे में कि आपने इसकी सीजनिंग कैसे किया, क्योंकि मैंने कहा भी था कि मैंने ये न्यू लिया है, मैं इसकी सीजनिंग करूँगी उसके बाद इसका यूज़ करूँगी। तो तब से मेरे पास कमेंट आ रहे हैं। मैंने ये तभी शूट कर लिया था लेकिन इस बीच में ना मैं इसको डाल ही नहीं पाई। और जब आप डेली व्लॉगिंग करो ना तो इस टाइप की छुटर पुटर वीडियो डालने के लिए आपको एकदम शेड्यूल देखना पड़ता है कि कब आप इसे शेयर करें। तो चलिए आज मैं शेयर करती हूँ कि फ़र्स्ट टाइम इस टाइप का ग्रेनाइट का mortar and pestle यूज़ करने से पहले आपको उसे कैसे क्लीन करना चाहिए और उसकी सीजनिंग कैसे करनी चाहिए, जो कि बहुत ज़रूरी होता है। तो सबसे पहले तो हम इसको वॉश करेंगे, जिसके लिए कोई डिटर्जेंट या ऐसा कुछ मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ, सिंपल वाटर यूज़ कर रही हूँ। इसके अंदर बहुत छोटे छोटे से जो स्टोन के पार्टिकल्स होते हैं चारों तरफ वो लगे होते हैं, तो वो आपको बहुत अच्छी तरीके से स्क्रब करके निकालना पड़ता है। तो सबसे पहले मैंने थोड़ी देर वन मिनट के आसपास इसको पानी में रखा और उसके बाद ये एक स्क्रबर लिया है मैंने। आप स्टील का भी ले सकते हो, आप नॉर्मल सिंपल जो ग्रीन स्क्रबर्स आते हैं उनका भी इस्तेमाल कर सकते हो। और इसके बाद आप अच्छी तरीके से इसको स्क्रब कीजिए, बहुत ज़्यादा रगड़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसमें जो भी छोटे छोटे ऐसे पार्टिकल्स होते हैं जब आप उनको यूज़ करोगे तो वो खाने में आ सकते हैं, इसलिए उनको यहाँ से हटाना ज़रूरी होता है। तो हल्का स्क्रब आप अंदर से लेकर बाहर तक इसको ज़रूर करें। जब इस तरीके से आप इसकी सीजनिंग करेंगे तो आप देखेंगे कि इसमें से बहुत सारी डस्ट निकलती है और छोटे-छोटे बहुत सारे पार्टिकल्स स्टोन के जो होते हैं वो सारे निकलते हैं। तो इसको बस अच्छी तरीके से क्लीन करके फिर मैं नॉर्मल पानी से इसको वॉश कर लूँगी और इसको थोड़ा सा सूखने के लिए मैं रख दूँगी। एकदम आप इसको ड्राई होने के लिए रख दीजिए। जब ये फुल्ली ड्राई हो जाएगा तब फिर हम अगला स्टेप करेंगे। सबसे पहला जो स्टेप होता है हमारा वो हम इसमें शुगर को क्रश करते हैं अच्छे से। एक टेबलस्पून हमने यहाँ पे शुगर लिया है, इसको इसके अंदर ऐड करेंगे और अच्छी तरीके से हमें पहले तो इसे कूटना है और उसके बाद गोल गोल घुमाते हुए हमें इसे क्रश करना है, ताकि जितना भी पोर्शन हम लोग यूज़ करते हैं ग्राइंडिंग के लिए, जब भी हम कुछ कुछ स्पाइस या अदरक लहसुन कुछ ग्राइंड करते हैं तो जो भी यूज़ होता है ना, जो भी पोर्शन अंदर का, वो सारा इसमें यूज़ हो। तो इस तरीके से गोल गोल घुमाते हुए हमें शुगर को क्रश करना है दो से तीन मिनट। दो से तीन मिनट के बाद आप देखेंगे कि शुगर जो है काफ़ी हद तक सेवेंटी एटी परसेंट तक क्रश हो जाती है, थोड़ी सी पाउडर हो जाती है, थोड़े दाने भी रह जाते हैं। बट आप यहाँ पे शुगर का अगर कलर देखेंगे तो ये ग्रेइश कन्वर्ट हो गया है, मतलब हल्का ग्रे इसमें कलर आ गया है, ये एकदम वाइट नहीं है जैसे हमने पहले जब इसमें डाला था। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको फिर से पानी से वॉश करेंगे और फिर से इसको रख देंगे सूखने के लिए। शुगर जो है वो हमको थ्रो कर देना है, वो यूज़ नहीं करना है ओबियसली। तो इसको फिर से हम एयर ड्राई अच्छे से होने देते हैं, उसके बाद हम करेंगे सेकंड स्टेप।
सेकंड स्टेप में हम यूज़ करते हैं, जैसे हमने पहले शुगर यूज़ किया वैसे ही अब हम राइस यूज़ करने वाले हैं। ये हम यूज़ करेंगे वन टेबल स्पून और इसमें थोड़ा सा आपको मेहनत भी लग सकता है और थोड़ा सा ज़्यादा टाइम भी लग सकता है। पाँच से छः मिनट आपको इसी तरीके से मेहनत करते रहना है और इसको इसी तरीके से गोल गोल घुमा के आपको यहाँ पे क्रश करना है खूब अच्छे से। ये एकदम पाउडर तो अभी नहीं होगा, लेकिन ये बहुत हद तक क्रश हो जाएगा। लगभग सिक्सटी परसेंट तक आपके जो राइस हैं वो क्रश हो जाएंगे पाँच से छः मिनट जब आप इसको लगातार ऐसे करते रहेंगे। पाँच से छः मिनट के बाद आपको इसमें एक चम्मच पानी डालना है और फिर इसको अच्छी तरीके से घोट घोट के ऐसे ही क्रश करना है। और आप देखोगे कि इसके अंदर भी जो एक चावल वाला जैसे वाइट कलर होता है उससे हट के थोड़ा सा ग्रे कलर इसके अंदर भी ऐड हो जाएगा। मतलब जो भी इसके अंदर जो ज़िद्दी पार्टिकल्स थे जो जल्दी नहीं छोड़ते हैं धोने से या रगड़ने से भी, तो वो सारे चले जाएंगे। उसके बाद ये थोड़ा सा ग्रेनी ग्रेनी सा जो हमारा राइस का पेस्ट है इसको मैं चारों तरफ अंदर वाले एरिया पे लगा रही हूँ और अच्छी तरीके से हाथ से रब करूँगी। ये प्रोसेस भी मैं दो से तीन मिनट करूँगी ताकि जो ऊपर की साइड अंदर की साइड जो भी पार्टिकल्स हैं वो सारे ख़त्म हो जाएं। तो एक दो मिनट आप ऐसे रब करते रहिए और उसके बाद फिर से इसको कर लीजिए वॉश। और ये हमारा फाइनल स्टेप है जिसमें हम लेंगे चार से पाँच लहसुन, थोड़ा सा जीरा और नमक लेंगे। जब भी हम लोग नया सिलबट्टा वगैरह भी ख़रीदते हैं ना, तब भी हम लोग उस पर नमक और जीरा अच्छी तरीके से रगड़ते हैं उसकी सीजनिंग करने के लिए। नमक लास्ट में ज़रूर आप डालें। इन तीनों चीज़ों को अच्छे से आप कूट करके और उसके बाद गोल गोल घुमा करके जैसे हम पीसते हैं, ग्राइंड करते हैं ना, ग्राइंड करके और उसके बाद इसको भी आपको थ्रो कर देना है और इसको वॉश करके फिर आप यूज़ कर सकते हो। तो बस ये हमारी सीजनिंग जो है वो कंप्लीट है। तीन स्टेप थे बस इसके अंदर, शुगर, राइस और उसके बाद ये जीरा, नमक और लहसुन ये डाल करके आप इसको अच्छी तरीके से सीजनिंग कर लीजिए। इसके बाद जब आप इसको यूज़ करेंगे तो कोई भी इसका पार्टिकल आपके फूड में नहीं आएगा क्योंकि वो सारा जो है वो रिमूव हो चुका होता है। तो आपका mortar एंड pestle बिल्कुल रेडी है यूज़ करने के लिए। अब आप इसको रेगुलर यूज़ कीजिए और मुझे तो ये बहुत पसंद आया है। बहुत सारे लोग इसका लिंक भी मुझसे मांग रहे हैं, तो आज की इस वीडियो के नीचे में आपको लिंक मिल जाएगा। ये मीडियम साइज़ का है, मैं ये वाला भी और इससे एक बड़े साइज़ का है उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। क्वालिटी वगैरह मुझे काफ़ी पसंद आई है। तो चलिए वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye.